प्रिय हिंदी मित्रों, नमस्कार। Hightech Hindi परिवार में आपका स्वागत है। आ गया एक और नया वीडियो, अभी देखें, पूरा देखें। आभार उन मित्रों का दिल से जो रेगुलर लाइक, कमेंट और शेयर कर रहे हैं। ये वे लोग हैं जिन्हें Hightech Hindi से ज़्यादा भरोसा हिंदी की ताकत पर है। उनके आत्मविश्वास को सलाम। आइए एक और नया वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में चर्चा की जाएगी उपन्यासों पर। पीछे तीन वीडियो उपन्यास पर बनाए जा चुके हैं। आज का वीडियो ऐसा है जिसमें उपन्यास से संबंधित कुछ उन प्रश्नों की चर्चा की जाएगी जो मिसलेनियस प्रकार के प्रश्न हैं, कहीं से भी आ जाते हैं और उपन्यास से संबंधित होते हैं। ऐसे प्रश्नों को ध्यान में रख करके यह वीडियो बनाया गया है। आइए शुरू करते हैं। विद्वानों के अनुसार उपन्यास के कुल कितने तत्व होते हैं, प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये कुल छह तत्व होते हैं। कथा वस्तु, पात्र या पात्र को ही चरित्र चित्रण कई बार कहा जाता है, कथोपकथन, भाषा शैली, देशकाल या वातावरण, एक ही मतलब है। कई किताबों में देशकाल लिखा मिलेगा और कई जगह वातावरण। उद्देश्य, हिंदी के प्रथम उपन्यास, यह प्रश्न बहुत आता है। हिंदी का प्रथम उपन्यास हम सभी जानते हैं, परीक्षा गुरु है और यह किसका लिखा हुआ है, लाला श्रीनिवास दास का। लेकिन जो प्रश्न महत्वपूर्ण है और किताबों में नहीं मिलता है, परीक्षा में एक बार प्रश्न आ चुका है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी का प्रथम उपन्यास किसे मानते हैं, तो वे भारतेंदु के उपन्यास पूर्ण प्रकाश और चंद्रप्रभा को हिंदी का पहला उप-, उपन्यास मानते हैं। डॉक्टर कृष्णलाल के अनुसार चंद्रकांता देवकीनंदन खत्री द्वारा जो लिखा गया है उसे हिंदी का पहला उपन्यास मानते हैं। गोपाल राय उपन्यासों पर इनका बहुत बड़ा और विश्वसनीय काम है। इन्होंने देवरानी जेठानी की कहानी जो पंडित गौरी दत्त की रचना है, उपन्यास है, उसको ये हिंदी का पहला उपन्यास मानते हैं। विजय शंकर मल्ल के अनुसार भाग्यवती जो श्रद्धाराम फुल्लौरी ने लिखा है वह हिंदी का पहला उपन्यास है। इससे भी कई बार प्रश्न आ जाते हैं। आगे, हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक उपन्यास हृदयहारिणी व आदर्श रमणी 1904, 1904 में लिखा गया है। हृदयहारिणी व आदर्श रमणी यह हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक उपन्यास है। खास बात इसमें यही है, प्रश्न पूछा जाएगा कि हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक उपन्यास कौन सा है, तो आप बताएंगे, अगर ऑप्शन में हुआ हृदयहारिणी व आदर्श रमणी तो आप उत्तर इसे ही लगाएंगे। ठेठ हिंदी में उपन्यास लिखने वाले उपन्यासकार अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं, द्विवेदी युग के रचनाकार हैं। इन्होंने कविताएं भी ढेर सारी लिखी हैं और गद्य पे भी इन्होंने काम किया है। ठेठ हिंदी का ठाठ इनका उपन्यास जो 1899 में आता है, भाषा के विशिष्ट प्रयोग पर बल, लेखक ने दृढ़ प्रतिज्ञा करके ठेठ हिंदी के शब्दों का प्रयोग किया है। इसे आलोचक मुहावरों की पाठ्यपुस्तक भी कहते हैं। यह प्रश्न भी पूछा जाता है कि हिंदी का कौन सा उपन्यास है जिसे मुहावरों की पाठ्यपुस्तक कहा जाता है, तो उसे हम उत्तर देंगे ठेठ हिंदी का ठाठ। अगला जो प्रश्न है, हिंदी के प्रमुख मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार कौन है? प्रश्न यह ऐसे पूछा जाता है परीक्षा में कि इनमें से कौन हिंदी के मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है। इन तीन के अलावा एक नाम और शामिल कर दिया जाएगा और प्रश्न को जटिल बना दिया जाएगा, लेकिन आप बिल्कुल क्लियर रहें, इला चंद्र जोशी, जैनेन्द्र और अज्ञेय का नाम हिंदी में मनोवैज्ञानिक उपन्यासकारों के रूप में लिया जाता है। मनोविश्लेषणवादी उपन्यासों के जनक जैनेन्द्र को माना जाता है, ये भी महत्वपूर्ण है। गोपाल राय के अनुसार इलाचंद जोशी को हिंदी में मनोवैज्ञानिक उपन्यास का पुरस्कर्ता माना जाता है। यह प्रश्न गोपाल राय के अनुसार जब प्रश्न पूछा जाएगा तब इसको आप करेंगे, अन्यथा यह प्रश्न नहीं करेंगे। अगला जो प्रश्न है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को अज्ञेय नाम किसने दिया है? जैनेन्द्र से जुड़ा हुआ है इसलिए प्रश्न यहाँ पे मैंने रख दिया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को अज्ञेय नाम किसने दिया है? तो यह नाम जैनेन्द्र ने दिया था। हिंदी का पहला राजनीतिक उपन्यास, हिंदी का पहला वर्गीकरण की दृष्टि से हिंदी का पहला राजनीतिक उपन्यास जिसमें गांधीवाद की भावना प्रदर्शित की गई थी तो वो प्रेमाश्रम है। मुंशी प्रेमचंद का गोसए आफियत का हिंदी रूपांतरण है प्रेमाश्रम। मूलतः ये उर्दू में लिखा गया था और 1922 में प्रेमाश्रम के नाम से यह छपा था। चौगाने हस्ती जिसे रंगभूमि के रूप में रूपांतरित किया गया हिंदी में 1925 की रचना है। इसमें प्रेमचंद ने सर्वप्रथम बार प्रतीकों का प्रयोग किया था। पूछा जाता है परीक्षा में कि प्रेमचंद के उस उपन्यास का नाम बताइए जिसमें प्रेमचंद ने सर्वप्रथम प्रतीकों का प्रयोग किया, तो उस उपन्यास का नाम है चौगाने हस्ती या रंगभूमि। अगला उपन्यास, अगला प्रश्न, श्यामा स्वप्न 1888 ठाकुर जगमोहन सिंह का उपन्यास है। इसे अंबिका दत्त व्यास ने गद्य काव्य की संज्ञा दी है। किसने दी है? अंबिका दत्त व्यास ने। नूतन ब्रह्मचारी 1886 की रचना है। हिंदी का यह प्रथम उपन्यास है जिसमें बाल मनोविज्ञान की व्यंजना हुई है। यह प्रश्न भी आ सकता है। हिंदी का प्रथम चरित्र प्रधान उपन्यास, हिंदी का प्रथम चरित्र प्रधान उपन्यास सौ अजान एक सुजान अठारह सौ बानवे की रचना है। अगला प्रश्न, हिंदी का पहला यथार्थवादी सामाजिक उपन्यास देवरानी जेठानी की कहानी 1870 है और ये रचना है पंडित गौरी दत्त की। गोवध निवारण, ये प्रश्न यूजीसी NET-JRF की परीक्षा में 2008-9 में आ चुका है। गोवध निवारण की समस्या पर लिखा गया हिंदी का पहला उपन्यास निसहाय हिंदू है। जासूसी उपन्यासों के प्रवर्तक या जनक माने जाते हैं तो गोपाल राम गहमरी माने जाते हैं। गोपाल राम गहमरी को हिंदी का कानन डायल कहा जाता है। पाश्चात्य विद्वान थे आर्थर कानन डायल और हिंदी में गोपाल राम गहमरी को हिंदी का कानन डायल कहा जाता है।
लज्जाराम मेहता के लिए आचार्य शुक्ल ने लिखा है अपनी पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास, जो उन्नीस सौ उनतीस में आती है। हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में आचार्य शुक्ल ने इसे लिखा था और नागरी प्रचारणी सभा से यह पुस्तक छपी थी पहली बार। तो इस पुस्तक में उन्होंने लज्जाराम मेहता के बारे में लिखा कि यह उपन्यासकार नहीं, खबर नवीस थे। स्वर्गीय कुसुम व कुसुम कुमारी 1899 किशोरी लाल गोस्वामी का उपन्यास है, जिसमें पहली बार वेश्या जीवन का अंकन किया गया था। यह अपने बात में नई नई बात थी और रूढ़ियों को तोड़ने की बात थी। वेश्या जीवन के को लेकर के यह उपन्यास लिखा गया। मुंशी प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट की संज्ञा किसने दी? ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार इंटरव्यू में पूछा जाता है, कई बार प्रश्न के रूप में परीक्षा में पूछा जाता है। मुंशी प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट की संज्ञा किसने दी? उत्तर होगा शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, बंगला के बहुत बड़े विद्वान उपन्यासकार थे। प्रथम पत्रात्मक प्रवृत्ति में हिंदी का प्रथम उपन्यास क्या है? तो चंद हसीनों के खतूत है। खास बात है कि यह पत्रात्मक शैली में लिखा गया है। डॉक्टर गोपाल राय के अनुसार देहाती दुनिया, जो कि शिवपूजन सहाय का उपन्यास है, 1926 में प्रकाशित हुआ था और हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास है। किसके अनुसार? गोपाल राय के अनुसार। जब बात किसी के अनुसार किया जाए तो उसका नाम प्रश्न में आना जरूरी है। विशाल भारत के संपादक बनारसी दास चतुर्वेदी ने पांडे, ये पांडे है या है पांडे बेचन शर्मा उग्र के उपन्यासों को घासलेटी साहित्य की संज्ञा दी है। यह प्रश्न भी परीक्षाओं में काफ़ी पूछा जाता है। प्रेमचंद का प्रथम उपन्यास कौन है? ये प्रश्न महत्वपूर्ण है। तो प्रेमचंद चूंकि उर्दू के मूलतः लेखक थे, शुरुआती लेखन उन्होंने उर्दू में किया था, बाद में वो हिंदी में आए थे। असरार मवाबिद नाम का उनका जो उपन्यास है वो पहला उपन्यास है, किंतु यह उपन्यास उर्दू में है। धनपत राय को, धनपत राय जो इनका मूल नाम था मुंशी प्रेमचंद का, धनपत राय से प्रेमचंद नाम किसने दिया? दयानारायण निगम ने दिया। ये इनके मित्र और हंस के संस्थापक हुआ करते थे। प्रेमचंद का प्रथम अनुदित उपन्यास ये उर्दू से हिंदी में जो लिखा गया था वो सेवा सदन था और इसका उर्दू जो वर्जन था वो था बाजारे हुस्न। बाजारे हुस्न पहले लिखा गया और बाद में इसे 1918 में सेवा सदन के नाम से हिंदी में रूपांतरित कर दिया गया, अनुदित कर दिया गया। प्रेमचंद का देवनागरी लिपि में लिखा गया हिंदी का उपन्यास कौन सा है? ये देवनागरी लिपि ये उपन्यास है जो पूरी तरीके से उन्होंने पहली बार 1926 में कायाकल्प को हिंदी में लिखा है। प्रेमचंद जी ने कुल छः उपन्यास लिखे उर्दू में, पांच हिंदी में और एक उपन्यास अपूर्ण रह गया। मंगलसूत्र उनका उपन्यास अपूर्ण रह गया था। अपूर्ण उपन अपूर्ण रचनाओं पर मैंने एक वीडियो बनाया है, हिंदी में कौन-कौन सी रचनाएं अपूर्ण हैं और उनको किसने पूर्ण किया है, यह वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, पाश्चात्य उपन्यासकार जोला, ये प्रकृतिवादी उपन्यासकार इनको कहा जाता है जोला को, जबकि हिंदी में पांडे बेचन शर्मा को प्रकृतिवादी उपन्यासों का जनक माना जाता है। डायरी प्रवृत्ति, डायरी प्रवृत्ति का प्रवर्तन हिंदी में आदित्य प्रसन्न राय के उपन्यास मुन्नी की डायरी से माना जाता है, जो 1932 में आता है। हिंदी में सहयोगी उपन्यास लेखन, सहयोगी उपन्यास लेखन से तात्पर्य है कि एक ही उपन्यास को कई लोगों ने मिलकर के लिखा हो। इसकी परंपरा शुरू होती है 1927 में भगवती प्रसाद वाजपेयी, वृंदावन लाल वर्मा, शंभुदयाल सक्सेना ने मिल करके एक उपन्यास लिखा और इस उपन्यास का नाम था त्रिमूर्ति। तो ये उपन्यास सहयोगी लेखन का उदाहरण है। अगला जो प्रश्न है, आलोचकों ने अज्ञेय के उपन्यास शेखर एक जीवनी की आलोचना करते हुए उसे प्रकाशमान पुच्छल तारा कहा है। प्रश्न आता है कि हिंदी की किस रचना को आलोचकों ने प्रकाशमान पुच्छल तारा कहा है, तो वह है शेखर एक जीवनी। यह प्रश्न इस प्रकार भी आ सकता है कि अज्ञेय की ही कई रचनाएं दी दी जाएं और पूछा जाए कि अज्ञेय की किस रचना को आलोचकों ने प्रकाशमान पुच्छल तारा की संज्ञा दी है। भगवती चरण वर्मा कृत चित्रलेखा पर, जिसमें पाप पुण्य का प्रश्न उठाया गया है चित्रलेखा में, फ्रेंच उपन्यासकार अनातोले के उपन्यास थाया का प्रभाव देखने को मिलता है, ऐसा आलोचक मानते हैं। उपन्यासकार उपेंद्रनाथ अश्क को मध्य वर्ग का चितेरा कहा जाता है। प्रश्न आए कि मध्य वर्ग का चितेरा उपन्यासकार कौन है, तो उपेंद्रनाथ अश्क हैं। सुमित्रानंदन पंत ने उपेंद्रनाथ अश्क के उपन्यास बड़ी बड़ी आंखें को गीति उपन्यास की संज्ञा दी है। बड़ी बड़ी आंखों को गीति उपन्यास की संज्ञा किसने दी है? सुमित्रानंदन पंत ने दी है। वृंदावन लाल वर्मा को हिंदी में सर वाल्टर स्कॉट की उपाधि दी गई है। हिंदी का पहला खुला राजनीतिक उपन्यास राहुल सांकृत्यायन का जीने के लिए है। वे विश्वविद्यालयीन जीवन पर लिखित हिंदी का पहला उपन्यास घरौंदा, जो 1946 में आता है और लिखते हैं रांगेय राघव। आंचलिक उपन्यास के जन्मदाता फणीश्वरनाथ रेणु को माना जाता है, लेकिन रचनाक्रम के लिहाज से अगर देखा जाए तो नागार्जुन फणीश्वरनाथ रेणु से पहले आंचलिक उपन्यास लिखना शुरू कर देते हैं। अज्ञेय जी ने फणीश्वरनाथ रेणु के उपन्यासों में एक अखंड मानवीय विश्वास की चिंगारी सुलगती हुई देखी है। ये अज्ञेय जी का कथन है फणीश्वरनाथ रेणु के उपन्यासों के बारे में। ऐसा प्रश्न भी परीक्षा में आ चुका है। फणीश्वरनाथ रेणु अपना साहित्यिक गुरु बंगला उपन्यासकार सतीनाथ भादुड़ी को मानते हैं। ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, अक्सर किताबों में नहीं मिलता। इस वीडियो में जितने प्रश्न हैं वे किसी एक किताब में एक साथ नहीं मिलते हैं, इसलिए यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। डॉक्टर गोपाल राय के अनुसार मटियानी, ये शैलेश मटियानी जी हैं, शैलेश मटियानी मुख्यतः दलित विमर्श के उपन्यासकार हैं, जिनमें नारी और दलित वर्ग की मुख्य भूमिका है।
रामदरस मिश्र का उपन्यास 20 बरस जो उन्नीस सौ छियानवे में आता है, रिपोर्ताज शैली में लिखा गया है। रिपोर्ताज शैली रिपोर्ट शब्द से बना हुआ और फ्रांसीसी का ये शब्द है। हिंदी के प्रमुख आंचलिक उपन्यासकारों के नाम बताइए। यह प्रश्न मैंने इसलिए डाला है क्योंकि ये प्रश्न कई बार हमारे इंटरव्यू में पूछा जाता है और हम सोचते सोचते भी कई उपन्यासकारों के नाम नहीं बता पाते। हमें सिर्फ फणीश्वर नाथ रेणु, अधिकतम राही मासूम रजा तक का नाम याद आ पाता है, इसलिए हमने यहाँ कई सारे नाम रख दिए हैं। और ये उच्चतर शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की जो अभी वर्तमान में साक्षात्कार चल रहा है उसमें भी यह प्रश्न महत्वपूर्ण हो सकता है। कौन कौन से नाम हैं, नाम देख लेते हैं। फणीश्वर नाथ रेणु, नागार्जुन, देवेंद्र नाथ सत्यार्थी, श्रीलाल शुक्ल, बलभद्र ठाकुर, शैलेश मटियानी, राजेंद्र अवस्थी, रामदरस मिश्र, हिमांशु श्रीवास्तव सानी, राही मासूम रजा, हिमांशु जोशी, विवेकी राय और भगवान दास मोरवाल। ये कुछ ऐसे उपन्यासकार हैं जिन्हें आंचलिक उपन्यासकारों के अंतर्गत रखा जाता है। भैरव प्रसाद गुप्त का उपन्यास अंतिम अध्याय जो 1970 में आता है, जो कि उपेंद्र नाथ अस के जीवन पर आधारित है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि अंतिम अध्याय उपन्यास किसके जीवन पर आधारित है, तो यह उपन्यास भैरव प्रसाद गुप्त के जीवन पर आधारित है। बदियुज्जमा का उपन्यास एक चूहे की मौत 1971 में आता है, फैंटेसी शैली में लिखा गया है। इस उपन्यास को इस वीडियो में शामिल करने का मतलब यह है, प्रश्न आएगा आपकी परीक्षा में, निम्न में से कौन सा उपन्यास फैंटेसी शैली में लिखा गया है, और अगर चार उपन्यासों के नाम दे दे वहाँ पे, गोदान, निर्मला या जो है कफ, आपको कोई और तीसरा उपन्यास चौथा दे दे और उसमें पूछा जाए कि फैंटेसी शैली में कौन सा उपन्यास लिखा गया और एक नाम उसमें एक चूहे की मौत भी हो, तो आप उत्तर लगाएंगे एक चूहे की मौत। इसमें कथा सरित सागर और काफका की कहानी मेटामार्फोसिस नामक कहानी के शिल्प का प्रयोग किया गया। इस शिल्प के आधार पर यह लिखा गया है। एक इंच मुस्कान प्रश्न परीक्षा के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, पेट क्वेश्चन है, परीक्षा में कईयों बार ये पूछा गया है। उन्नीस में लिखा जाता है। राजेंद्र यादव और मन्नू भंडारी ने मिल करके इस उपन्यास को लिखा है। काला कोलाज जो कि आता है अठारह सौ नवासी में, कृष्ण बलदेव वैद्य का खुद का उपन्यास है और इस उपन्यास को उन्होंने अनु उपन्यास की संज्ञा दी है। युद्ध विषय को केंद्र में रखकर हिंदी में लिखा गया पहला उपन्यास गिरीश अस्थाना का धूप छाही रंग है। ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है। प्रणव कुमार बंद्योपाध्याय का उपन्यास पदातिक उन्नीस सौ पंचानवे में आता है। रामायण के अयोध्या कांड पर पदातिक लिखा गया है और पंचवटी अरण्य कांड पर लिखा गया है। ये भी परीक्षा में पूछा जा चुका है। आलोचकों ने विनोद कुमार शुक्ल के उपन्यास दीवार में एक खिड़की रहती थी उन्नीस सौ सत्तानवे को निम्न मध्यम वर्गीय जीवन का जादू कहा है। इस उपन्यास पर पिछले वीडियो में भी बात हो चुकी है। मनोहर श्याम जोशी ने अपने उपन्यासों को गप बाइस्कोप कहा है। मनोहर श्याम जोशी के उपन्यासों में उत्तर आधुनिक शैली का प्रभाव देखा जा सकता है और विवरण तथा ढेर सारी बातों को एक साथ शामिल करके उपन्यास लिखना ये मनोहर श्याम जोशी के उपन्यासों की विशेषता है। इस प्रकार ये वीडियो रहा जिसके अंदर ढेर सारे तथ्यों के माध्यम से और नए नए तथ्यों के माध्यम से जो परीक्षोपयोगी तथ्य हैं, एक बात आपको और बता दिया जाए कि ये जितने प्रश्न इस वीडियो के अंतर्गत शामिल किए गए हैं परीक्षा के लिहाज से अति महत्वपूर्ण हैं। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षा में आ चुके हैं, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन चार बार आ चुके हैं। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो परीक्षा में नहीं आए हैं, लेकिन उनके आने की संभावना सर्वाधिक है, क्योंकि हर परीक्षा में दो चार छः नए प्रश्न बनते ही बनते हैं और उनमें इन प्रश्नों को कब शामिल की कर लिया जाए या हम आप नहीं जानते। इसलिए आपके लिए सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाते हैं। जो प्रश्न आप नहीं जानते हैं उनको आप कहीं अपनी कॉपी में नोट करें। बाकी इस वीडियो को बस बार बार आप सुनते रहें। जितनी बार आप सुनेंगे उतनी बार यह आपकी स्मृति में, अवचेतन में ये बैठता जाएगा और बाद में परीक्षा में आप देखेंगे कि इसके चमत्कारिक परिणाम आपको दिखाई देंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि किसी प्रकार का प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या हमें ईमेल कर सकते हैं, हम उत्तर देने का प्रयास करेंगे।